हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका। बोर्ड एग्जाम 2020 में तीन से दो महीने बचे हैं। आपको आपको बता दूं कि छात्र ये तीन गलतियां अक्सर करते हैं, तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो तीन गलतियां निश्चित तौर पे आप मत करना, नहीं तो एग्जाम में 90% का ख्वाब छोड़ दो, नहीं आने वाले। ठीक है, अब आपको बताता हूं कैसे। आपके पास सिर्फ तीन महीने बचे हैं, ठीक है। अब इसको आपको करना क्या है, आप देखिए, पहला चीज, पहला गलती क्या है, पढ़ने के अलावा आप किन चीजों में समय व्यस्त करते हो। ठीक है, क्या करते होगे, टिकटॉक, पबजी, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम या अदर ऐप का इस्तेमाल करते होगे। इसमें आपका कितना समय बर्बाद जाता होगा, कम से कम मिनिमम मैं बता रहा हूँ चार घंटे तो इन सभी चीजों में चला ही जाता होगा पर डे का। ठीक है, अगर आप इन चीजों को करना बंद कर दो, अगर आप इन चीजों को करना बंद कर दो तो आपके चार घंटे बचते हैं। ठीक है, चार घंटे बचेंगे। चार घंटे में अगर आप चार घंटे पढ़ोगे, तीन से चार महीना चार घंटे अगर मन से पढ़ोगे तो डेफिनेटली 90% आने से आपका कोई नहीं रोक सकता। आपको, आपके पास क्या नहीं है, दिमाग नहीं है आपके पास, आपके पास सभी चीजें हैं, आप कर सकते हो। आपके पास पढ़ाई का स्रोत है, आपके साथ स्टडी मटेरियल है, आपके पास टाइम टेबल है, आपके पास सभी चीजें हैं, पढ़ने के लिए किताबें हैं। तो आप सिर्फ दो तीन महीना पढ़ो यार, ठीक है, पढ़ो, ठीक है। दो तीन महीने अगर पढ़ लोगे तो उसके बाद भी ये सभी चीजें आप इस्तेमाल करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, ये सभी चीजें आप इस्तेमाल कर सकते हो दो तीन महीने। तो पहली गलती आप ये करें कि समय व्यस्त करना बंद कर दें इन सभी चीजों के लिए दो तीन महीने तक। ठीक है, इन सभी चीजों पे समय व्यस्त ना करें। ठीक है, दूसरी गलती अब मैं बताता हूं, बिना टाइम टेबल के पढ़ना। ठीक है, बिना टाइम टेबल के आप कैसे पढ़ सकते हो यार। देखो, आप टाइम से खाना खाते हो, टाइम से सभी चीजें करते हो, तो आप टाइम से पढ़ो भी। ठीक है, बिना टाइम टेबल के आप कैसे पढ़ोगे। अब बता दूं आपको, मान लो आप चार घंटे पढ़ते हो, छह घंटे पढ़ते हो या आठ घंटे पढ़ते हो, दो घंटे तीन घंटे, जितना ही पढ़ते हो, कमेंट बॉक्स में हमें बताइए कि आप कितने घंटे पढ़ते हैं। ठीक है, अब आपको टाइम टेबल कैसे बनाना है, एक मैंने वीडियो बनाया कि टाइम टेबल कैसे बनाते हैं, वो आप जाके देख सकते हो। अगर आपको टाइम टेबल अभी तक नहीं बनाया हो नहीं तो आप एक डेली शेड्यूल बना लीजिए कि कितने से कितने टाइम हमें पढ़ना है और मन लगा कर पढ़ना है। ठीक है, मन लगा कर पढ़ना है। ठीक है, मन लगाकर आपको पढ़ना है। जितने भी आप घंटे पढ़ रहे हो, जितना पढ़ रहे हो उसको रिवाइज करना है, भूलना नहीं है। जो भी पढ़ रहे हो आपको भूलना नहीं है। ठीक है, कमेंट बॉक्स में हमें बताइए कि आप कितने घंटे पढ़ते हो। ठीक है, अब तीसरी गलती की बात करते हैं दोस्तों। तीसरी गलती, चैप्टर वाइज ना पढ़ना। अब मान लो आप मैथ पढ़ रहे हो, मैथ का पहला चैप्टर मान लो आपका सांख्यिकी है, ये है, ठीक है, ठीक है, पहला चैप्टर आप पढ़ते हो, उसके बाद आप डायरेक्ट जंप करते हो तीसरे चैप्टर पे। तीसरे चैप्टर पे जंप करते हो तो मान लीजिए आपका दूसरा चैप्टर ट्रिग्नोमेट्री था, ट्रिग्नोमेट्री था, अब आपने ट्रिग्नोमेट्री ही मिस कर दिया, पढ़े ही नहीं, तीसरे चैप्टर पे आ गए, तो इस तीसरे चैप्टर में भी आपको ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन मिलेंगे ही मिलेंगे।
ऐसा कोई चैप्टर नहीं है जिसमें ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड क्वेश्चन न मिले। आपको साइन कॉस लगा के क्वेश्चन हर चैप्टर में मिल ही जाएंगे। आप चाहे तो देख सकते हो, ट्रायंगल में आपको मिल जाएगा, किसी भी शेप में, एरिया में, सभी में आपको साइन कॉस वाले क्वेश्चन मिलेंगे ही। तो आप अगर चैप्टर वाइज नहीं पढ़ते हो तो आप गलत कर रहे हो, ठीक है। आप बहुत सी चीजें मिस कर जाओगे जो कि आपको नेक्स्ट चैप्टर जिसमें आप जंप किए हो वो भी दिक्कत करेगा समझने में, क्योंकि आपने पहले वाला चैप्टर पढ़ा ही नहीं। इसीलिए बुक में जो दिया रहता है वो सीरीज में दिया जाता है, ताकि इसलिए ट्रिग्नोमेट्री आपको पहले दिया जाता है ताकि आप पढ़ो तो बाकी के जो चैप्टर है उसमें ट्रिग्नोमेट्री आए तो आपको दिक्कत ना हो करने में। अब वही चीज फिजिक्स का है, आप मान लो पहला चैप्टर पढ़ते हो, डायरेक्ट छठवें पे जंप कर जाते हो, लाइट पढ़ना शुरू कर लेते हो, तो दूसरा तीसरा चौथा पांचवा मिस हो जाएगा। और फॉर्मूला का जो यूज होगा, जो फॉर्मूला दूसरे तीसरे चौथे पांचवें चैप्टर में रहेंगे वो छठे में भी आपको इस्तेमाल करने को दिख जाएंगे, क्वेश्चन में आपको दिख जाएंगे, ठीक है। तो ऐसा मत करो, चैप्टर वाइज पढ़ो। अगर आप चैप्टर वाइज पढ़ोगे तो अच्छे से आपको समझ में आएगा, ठीक है। अब दोस्तों आपको बता दूं कि सिर्फ आपके पास 2 से 3 महीने हैं, सिर्फ 3 महीने यार आप पढ़ लो, चार चार घंटे, चार घंटे, छह घंटे लगातार पढ़ लो। अगर आप 12th में हो तो 4 से 6 घंटे, 10th में हो तो 2 से 4 घंटे अगर आप पढ़ते हो तो आपका डेफिनेटली 90% आएगा ही आएगा, ठीक है। आपको ये विश्वास रखना होगा कि मेरा, हम जितना पढ़ रहे हैं उतना हमारा तैयार है, हम भूले नहीं है, कंफ्यूज मत होना। और बाकी सारी टिप्स मैं आपको दे रहा हूँ, स्टडी मटेरियल दे रहा हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूँ 10th के। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके रहिए, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करिए पसंद आया, और आपसे अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।